Hello everyone, welcome back to police wallah classes. कैसे हो भाई सब लोग? आई होप कि ठीक हो गए। चलो वॉइस पढ़ रहे थे हम आज की क्लास में, वॉइस के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये पीडीएफ है, इसमें से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। मैं कह रहा था ना तरीका बताता हूँ क्वेश्चन सोल्व करने का, तो आज बताते हैं। तुम इनफ सीख चुके हो, जितने आज क्वेश्चन है वो हो जाएंगे डिस्कस, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं भाई, बिना टाइम वेस्ट करे फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं अपना। पहला क्वेश्चन क्या है? I didn't even speak a single word in the meeting. देखो जो चीज़ नोटिस करनी है इसमें कौन सा ही है, पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस है, है या नहीं है? तो मैंने बताया था पास्ट इंडेफिनेट का जब सेंटेंस होगा उसकी कन्वर्जन में वोज वर का यूज़ होगा। तो सबसे पहले तो ये देखो वोज वर किसमें यूज़ हो रखा है, इसमें नहीं हो रखा, इसमें नहीं हो रखा, इसमें नहीं हो रखा, एक ही बचा, यही ऑप्शन सही हो गया। बेशक तुम्हें आता हो या ना आता हो, अगर तुम्हें इतना भी पता होता कि प्रेजेंट इंडेफ पास्ट इंडेफिनेट के कन्वर्जन में वोज वर का यूज़ होता है तो तुम्हारा ऑप्शन सही हो जाता, सही हो जाता। अब देखो इसको, देखो कन्वर्ट करके जो रूल्स है, इवन ए सिंगल वर्ड आगे आ जाएगा, was not spoken by me in the meeting, ठीक है, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट होगा। सेकंड क्वेश्चन पे आओ, I shall be obliged to go. देखो I shall be obliged to go किसकी है ये? पैसिव फॉर्म है, एक्टिव फॉर्म है। सबसे पहले तो ये चीज़ नोटिस करनी है, पैसिव फॉर्म है, क्योंकि बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज हो रखा है, पैसिव फॉर्म है। किसकी पैसिव फॉर्म है ये? फ्यूचर इंडेफिनेट की पैसिव फॉर्म है। अब फ्यूचर इंडेफिनेट की पैसिव फॉर्म है तो आई के साथ अगर शैल का यूज होगा तो देखो यहाँ पे जो सर्कमस्टेंसेज है ये हिडन था सेंटेंस में, चार ऑप्शन में सर्कमस्टेंस है, हम समझ गए कि यहाँ सर्कमस्टेंस आएगा। अब आई के साथ अगर शैल का यूज हो रखा है तो सर्कमस्टेंस के साथ विल का यूज होगा, इतनी बात भी हमें पता है। तो चार ऑप्शन देखते हैं, सर्कमस्टेंस के साथ विल का यूज है, ठीक है, वुड का यूज है, नहीं होगा, कुड का यूज है, नहीं होगा, मे का यूज है, नहीं होगा। एक ही ऑप्शन बचता है फिर से अगेन ऑप्शन है, बेशक तुम्हें आता हो या ना आता हो, अगर तुमने क्लास में इतना भी पढ़ रखा होता कि आई के साथ जब विल का यूज होता तो बाकी सबके साथ शैल का यूज होगा और बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी विल शैल के साथ, तो वो फ्यूचर इंडेफिनेट का होगा, तो सही हो जाता। इसमें भी क्या बचा? ऑप्शन वन। देखो we shall write a novel, future indefinite है, ठीक है, बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी विल और शैल के साथ, बी के साथ अगर शैल है तो नोवेल के साथ विल आएगा। देखो नोवेल के साथ विल किसमें है, ठीक है, नहीं है, ठीक है, नहीं है, दो ऑप्शन बचे। अब विल के साथ बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म इसमें नहीं है, एक ही ऑप्शन बचता है, option number C, a novel will be written by us, ठीक है। इस तरीके से पेपर में सोल्व करोगे तो टाइम कम लगेगा। काइंडली ऑफर योर रिमार्क्स, अब देखो ये रिक्वेस्ट वाला सेंटेंस है, काइंडली हमें रिक्वेस्ट बता रहा है, हमने क्लास में पढ़ा है, तो रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस के स्टार्टिंग में क्या आता है, यू आर रिक्वेस्टेड। देखो इसमें है यू हैव बीन रिक्वेस्टेड, नहीं होगा, यू आर रिक्वेस्टेड ये हो सकता है, यू आर रिक्वेस्टेड नहीं होगा, यू आर बीइंग रिक्वेस्टेड नहीं होगा, एक ही ऑप्शन बचता है you are requested to offer your remarks, ठीक है। प्रीवियस क्लासेस पढ़ लेना है जो मैं बता रहा हूँ कि स्टार्टिंग में ये होगा, ये होना था, ये होना था, ये वहाँ से आया है। अब देखो इस क्वेश्चन पे आओ, who had laughed at you, हमने देखा था कि जब हु होगा तो बाय हुम आ जाएगा। देखो इसमें बाय हुम है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये ऑप्शन नहीं हो सकता। ऑप्शन एलिमिनेट करते चलने हैं तुम्हें। Who had laughed at you, अब हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो जो इसकी पैसिव फॉर्म होगी उसमें हैड बीन के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म हो, थर्ड फॉर्म होगी। हैड बीन के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, had you been, had been के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, वर यू बीन इसके साथ नहीं है, एक ही ऑप्शन बचता है, by whom had you been laughed at. ठीक है, ठीक है, इतनी बात समझ आई। आगे वाला ऑप्शन पढ़ो। Who tore the curtains yesterday, again देखो who tore the curtains yesterday, past indefinite का सेंटेंस है, वॉज वर हेल्पिंग वर्ब आएगी। सबसे पहले तो यही देखो वॉज वर हेल्पिंग वर्ब किसमें है, इसमें है, इसमें है, इसमें है, ठीक है, इसमें नहीं है, ऑप्शन एलिमिनेट करो। हु का बाय हुम आएगा, तीनों में है, ठीक है। अब प्रेजेंट इंडेफिनेट के कन्वर्जन में वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, passive voice में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है ना। ये टोर है, थर्ड फॉर्म नहीं है, ये टीयर्ड है, थर्ड फॉर्म नहीं है, ये टोर्न है, एक ही ऑप्शन बचा, option number C, by whom were the curtains torn yesterday. ठीक है, इस तरीके से पेपर में क्वेश्चन करने हैं। अगर तुम्हें नहीं भी आते हों तब भी ठीक हो जाएगा, अगर तुम्हें सिर्फ बेसिक रूल याद होंगे तो। ठीक है, they are going to build a new airport near the old one. ठीक है, they are going to build a new airport near the old one. अब देखो हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, new airport, they are going to, इसको उठा के पहले ले आएँगे, a new, a new airport, a new airport, a new airport is new airport. Are going to का क्या बनेगा भाई, is going to be built, third be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। ठीक है, यहाँ पे बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, हो सकता है बीइंग के साथ है, नहीं, विल के साथ नहीं, और यहाँ पे तो हेल्पिंग वर्ब ही नहीं लगाई। A new airport is going to be built near the old one, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं लगाई तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। बचा कौन सा option, a new airport is going to be built near the old one, ये ऑप्शन बचा, ये हमारा ठीक है। अगला क्वेश्चन पढ़ो, my watch can't be repaired by anyone. ये एक्टिव फॉर्म है, पैसिव फॉर्म है, ये पैसिव फॉर्म है, इसकी हमें एक्टिव फॉर्म बनानी है। तो can't be repaired by anyone, can't के साथ बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ठीक है, तो उसकी एक्टिव फॉर्म में क्या होगा, कैन के साथ बी होगा, और यहाँ पे अगर एनी वन है तो उसमें मैंने क्या बताया था, नो वन को बदल के पैसिव फॉर्म में एनी वन करते हैं ना, ठीक है, लास्ट क्लास में बताया था मैंने, जो प्रीवियस क्लासेस करा दी। My watch can't be repaired by anyone. अब देखो एक्टिव फॉर्म में कैन भी आना चाहिए, इसमें कैन भी है नहीं है, मतलब सॉरी कैन आना चाहिए, कैन के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसमें कैन के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, एक ही ऑप्शन बचता है, no one can repair my watch, ये ऑप्शन हमारा ठीक होगा। अगला क्वेश्चन देखो, Rosemary was moved to tears, चलो इसको नीचे करते हैं, ठीक है।
यहाँ आगे देखो, Ratan is performing an experiment, present continuous का सेंटेंस है, ठीक है। बीइंग के साथ इज एम आर के साथ बीइंग और वर्ब की थर्ड, थर्ड फॉर्म आनी चाहिए। इसमें देखो इज एम आर के साथ बीइंग है, नहीं है। इज बीइंग परफॉर्म्ड इसमें है, वर परफॉर्म नहीं है, इज एम आर के साथ बीइंग नहीं है। सिर्फ यही इतना ही देख लेते कि जिस सेंटेंस में बीइंग होगा वो सही होगा, और किसी में बीइंग ही नहीं है, प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है, तो बाकी सारे ऑप्शन तो ऑटोमेटिकली गलत हो गए। एक ही ऑप्शन सही बचता है, वो है ऑप्शन नंबर 5, an experiment is being performed by Ratan. अगला क्वेश्चन देखो, द जज ऑर्डर्ड द मर्डर टू बी हैंग्ड, बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, हम समझ गए इसकी पैसिव फॉर्म है, ठीक है। पैसिव फॉर्म एक्टिव फॉर्म है, नहीं एक्टिव फॉर्म है। द जज ऑर्डर्ड द मर्डरर टू बी हैंग्ड, ये है प्रेजेंट सॉरी पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस। अब पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस है तो पैसिव फॉर्म में वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। It was it was ordered by the जज to hang the murderer, the murderer was to be hanged नहीं आएगा। The order was given by the जज टू हैंग द मर्डर नहीं आएगा। पहला ऑप्शन पढ़ो, the murderer was ordered to by the जज टू बी हैंग्ड, इट वाज ऑर्डर्ड बाय द जज टू हैंग द मर्डरर, नहीं। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, क्यों? ट्रेडिशनल मेथड से इसको कन्वर्ट करके देखो। देखो द जज हमारा सब्जेक्ट हुआ, वर्ब की सेकंड फॉर्म, और ये जो था हमारा ऑब्जेक्ट हुआ। इसको हम स्टार्टिंग में ले आएँगे सेंटेंस के, the murderer was ordered by the जज टू बी हैंग्ड, और ये वाला सेंटेंस पढ़ो, द मर्डरर वाज, अरे कैसे होगा ये, एक सेकंड भाई कोई रेज कर लेता हूँ। अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस हमें करेक्ट आंसर देखना है, ठीक है। The murderer was ordered by the जज टू बी हैंग्ड, ये हमने पढ़ लिया। The murderer was ordered by the जज टू बी हैंग्ड, ठीक है। It was ordered by the जज टू हैंग द मर्डर, गलत है, ये क्यों आएगा, इट का यूज क्यों करेंगे हम, ठीक है। The murderer was to be hanged, to के साथ भी नहीं आएगा इसमें, है ना, स्टार्टिंग में। According to the order by the जज, अकॉर्डिंग वाला तो कोई काम ही नहीं है ना, हमें तो कन्वर्ट करना है जिस तरीके से हमने सीखा। The order was given by the जज टू हैंग द मर्डर, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर 1 हमारा सही बचता है, the murderer was ordered by the जज टू बी हैंग्ड। और अकॉर्डिंग टू हमारा जो रूल है उसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए था, ये बाय द जज सेंटेंस के एंड में होना चाहिए था, पर हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन सिलेक्ट करना होता है out of the 4 given options. ऐसा होता है कई बार एसएससी के ऑप्शंस में कि जो आंसर बनना चाहिए वो नहीं होता, उससे मिलता जुलता आंसर होता है और बाकी के 3 बिल्कुल गलत होते हैं, उसमें रूल फॉलो नहीं हो रहे होते, ठीक है, तो वो वाला आंसर लगाना होता है। Who gave you the money, ठीक है, अब हु को चेंज करेंगे बाय हुम में, इसमें हो रखा है, इसमें हो रखा है, इन दोनों में नहीं हो रखा है, दोनों ऑप्शन तो वैसे गलत हो गए। Who gave you the money, अब by whom were you given और वॉज यू गिवन, यू के साथ वर आएगा वॉज आएगा, वर आएगा ऑब्वियसली, तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट बचता है। वी प्रोहिबिट स्मोकिंग, अब क्या आएगा, सिंपल सेंटेंस है, है ना, असर्टिव सेंटेंस है, तो इज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी इस वाले सेंटेंस में। अब स्मोकिंग विल बी प्रोहिबिटेड ये नहीं होगा, स्मोकिंग इज बीइंग, इज के साथ बीइंग नहीं आएगा, हैज़ बीन ये भी नहीं आएगा, एक ही ऑप्शन बचता है स्मोकिंग इज प्रोहिबिटेड। ठीक है, ये ऑप्शन ठीक हुआ। अब अगला क्वेश्चन पढ़ो। Rosemary was moved to the tears at the sight of miserable beggar. ये एक्टिव फॉर्म है, पैसिव फॉर्म है, पैसिव फॉर्म है ये, तो इसकी एक्टिव करेंगे, वोज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, तो हम समझ गए जो इसकी एक्टिव फॉर्म होगी वो पास्ट इंडेफिनेट की होगी। ठीक है, अब पास्ट इंडेफिनेट में इसमें सेंटेंस में देख लो कौन कौन सा है पास्ट इंडेफिनेट का option. The sight of the miserable has moved नहीं है, मूव्स नहीं है, हैड मूव्ड नहीं है, एक ही ऑप्शन बचेगा हमारे पास पास्ट इंडेफिनेट का, वही हमारा ठीक आंसर होगा। ये मैं वो सिखा रहा हूँ कि पेपर में कैसे करना है, बेशक बदलना, बदल के भी देख सकते हो। The sight of the miserable beggar moved Rosemary to tears, इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, अब रोजमेरी और वोज के साथ थर्ड फॉर्म लगाएंगे पास्ट इंडेफिनेट के लिए, was moved to tears at the sight of the miserable beggar. ठीक है, could you pass the salt, ये हमने मॉडल्स में पढ़ा था, सेम सेंटेंस मैंने वहाँ भी कराया था। क्या होगा इसका बताओ, कमेंट करके बताओ कौन सा ऑप्शन सही होगा। बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है, मॉडल वो की वो रहेगी, ये बताया था मैंने। अब देखो बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, नहीं है। Could the salt be passed by anyone, ठीक है, अब यहाँ पे यू कह रखी है, यहाँ पे एनी वन कह रखी है, नहीं होगा। Could the salt be pass, verb के बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म होनी चाहिए, ये भी नहीं होगा। Could the salt be passed, एक ऑप्शन बचता है, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक है, don't subject the animal to cruelty, ठीक है, अब ये क्या है, एडवाइस है, हमने एडवाइस वाले केस में पढ़ा था, एडवाइस ही तो दे रहे हैं, तो शुड लगाएंगे और बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और डोंट है तो नोट भी लगाएंगे। इसमें शुड है, the animal are not to be subjected to quality, cruelty नहीं है, द एनिमल शैल नॉट नहीं आएगा, द एनिमल विल नॉट नहीं आएगा, एक ऑप्शन बचता है the animal should not be subjected to cruelty, option number D, ये हमारा करेक्ट होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़ो। Who asked you to draft this letter, अब हु के लिए बाय हुम आएगा, चेंज करेंगे जब, बाय हुम है नहीं है नहीं है, इन दोनों ऑप्शंस में से एक बचेगा। अब यू के साथ वर यू के पहले आएगा बाद में आएगा, ये देखो by whom were you asked to draft this letter, by whom you were asked to draft this letter, were you से पहले आएगा जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है, है ना। क्या बचा, पढ़ लिया भैया हमने सब कुछ, तुम कह रहे हो कि कैसे आएगा, प्रीवियस क्लास जाके पढ़ो, सारा बता रखा है अच्छे से, डिटेल में बता रखा है, बार बार नहीं बता रहा मैं, अभी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा रहे हैं बस। चलो 25 क्वेश्चंस तक करते हैं, उसके बाद टाटा बाय बाय कर देंगे आज की क्लास को।
ठीक है, बताओ। They created such a fuss over a trivial matter, ठीक है, they created such a fuss, such a fuss उठा के सेंटेंस के आगे ले आएँगे, ठीक है, और दे क्रिएटेड है, दे के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, वोज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। अब देखो वोज के साथ, वोज या वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, नहीं है, है, नहीं है, नहीं है, एक ही ऑप्शन बचता है, such a fuss was created over a trivial matter. अगला क्वेश्चन पढ़ो। The lightning caused a serious forest fire and damaged many nearby houses. अभी देखो ये डबल पैसिव का सेंटेंस है, इसमें दो पार्ट है सेंटेंस के, दोनों को कन्वर्ट करेंगे। पहले पार्ट को कन्वर्ट करो, the lightning caused such a serious forest fire, इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे, such a serious forest fire को हम पहले ले आएँगे, ठीक है, उसके साथ वोज और वर्ब की थर्ड फॉर्म, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट का है। A serious forest fire has been caused नहीं आएगा, वोज कोज्ड हो सकता है, हैड बीन कोज्ड नहीं होगा, वोज कोज्ड हो सकता है, ठीक है। A serious forest fire was caused by the lightning, by lightning, ठीक है, बाय द लाइटनिंग आएगा, and many nearby houses were damaged. देखो यहाँ पे पास्ट का सेंटेंस है डैमेज्ड, ठीक है, और यहाँ पे दे रखा है आर, इस वाले ऑप्शन में प्रेजेंट का बना रखा है, ये हो सकता है, नहीं हो सकता, ये ऑप्शन भी कैंसिल आउट हो गया, एक ही ऑप्शन बचा, वो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। A serious forest fire was caused by the lightning and many nearby houses were damaged. इस तरीके से करना भाई, तुम्हें ऑप्शन हटाने हैं, एक ही ऑप्शन सही होगा ऑब्वियसली, दो ऑप्शन तो सही होंगे नहीं, तो जब तुम गलत ऑप्शन ही हटा दोगे जो बचेगा वही सही है, ठीक है। अगला ऑप्शन पढ़ो, today I accomplished my task successfully, ठीक है, चार ऑप्शन देखो, टुडे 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 टुडे, कोई इशू नहीं, चारों में सेम है। माई टास्क पहले आ जाएगा, माई टास्क पहले आ जाएगा, चारों में आ जाएगा, ठीक है। I accomplished, past indefinite, was accomplished आएगा, ठीक है, इसमें है वॉज अकम्प्लिश्ड नहीं है, हैज बीन नहीं है, टास्क कंप्लीश्ड नहीं है, एक ही ऑप्शन बचता है वॉज अकम्प्लिश्ड वाला पास्ट इंडेफिनिट की कन्वर्जन के लिए, वो ऑप्शन नंबर डी, ये हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ पढ़ो। These days most of the students do their assignment with the help of internet. These days, these days, these days, these days, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या बता रखा है, most of the students do their assignments, और यहाँ पे देखो मोस्ट ऑफ द असाइनमेंट्स नहीं हो सकता, क्वेश्चन की सेंस ही बदल दी, ठीक है। These days most of the students are doing, नहीं, ये भी नहीं हो सकता, प्रेजेंट कंटिन्यूस की तो इसमें बात ही नहीं हो रखी। सी ऑप्शन पढ़ो, these days the assignments are done with the help of internet by most of the students, these days the assignments are being done, being भी नहीं आएगा, एक ही ऑप्शन बचता है, वही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ आई। These days the assignments are done with the help of internet by most of the students, ये हमारा ऑप्शन सही होगा।
The Swiss regarded him as an impostor and called him a villain. इसमें फिर से डबल पैसिव है, दोनों पार्ट को अलग अलग करेंगे convert. The Swiss regarded him as an impostor, फिर से अगेन इस वाले पार्ट को हम पढ़े पास्ट इंडेफिनेट, वोज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। वोज रिगार्डेड ठीक है, हैज़ रिगार्डेड नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता, वोज रिगार्डेड ये हो सकता है। देखो दोनों सेंटेंस में इतने आ तो सेम है, है ना। अब अगले पार्ट को देखते हैं, and called him an impostor, past का ही है, and was called an, an villain by the Swiss, और एंड इज कॉल्ड, यहाँ पे बात होगी प्रेजेंट की, ये ऑप्शन फिर से गलत हुआ, एक ही ऑप्शन बचा, वो हमारा ऑप्शन करेक्ट हो गया। ठीक है, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं बस, फिर आज की क्लास को ख़त्म करेंगे। प्रैक्टिस थी, ये बता रहा था कि कैसे क्वेश्चन तुम्हें पेपर में अटैम्प्ट करने हैं, ये हुए कैसे हैं वो सीखने के लिए पुराने वाली क्लासेस देख लो, उसमें सिखा रखा है। अगला क्वेश्चन देखो, Rajesh could not complete his paper because he had a headache. ठीक है, कुड नॉट कंप्लीट है, मॉडल वाला सेंटेंस है, तो कुड नॉट के साथ बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, बस वो देख लो वो कहाँ पे है। राजेश पेपर वुड नॉट नहीं आएगा, कुड नॉट बी कंप्लीटेड हो सकता है, could not be completed, the paper of Rajesh थोड़ी होगा भाई, Rajesh paper could not be, नहीं ये भी नहीं होगा। एक सेकंड, इसको ऊपर करते हैं, फोर्थ ऑप्शन भी पढ़ते हैं। The paper could not be completed by Rajesh because he had a headache. The paper of Rajesh ये नहीं हो सकता, कुड नॉट बी कंप्लीटेड बेशक है इसमें। Rajesh paper, Rajesh paper subject थोड़ी हमारा, सब्जेक्ट तो हमारा पेपर है ना, वो राजेश कंप्लीट नहीं कर पाया, तो ये भी नहीं हो सकता इसमें, बेशक कुड नॉट बी कंप्लीटेड है, इसमें वुड नॉट भी है, ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। एक ही ऑप्शन बचता है, ऑप्शन नंबर डी, वो हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा। The paper could not be completed by Rajesh because he had a headache. ठीक है, इतनी बात समझ आ गई हो तो मुबारक हो भाई। अब से कोशिश करेंगे ज़्यादा क्वेश्चन कराने की और पढ़ाने की कम, क्योंकि पढ़ तो तुम चुके हो। धन्यवाद।